हरे कृष्णा, राधे राधे। ओम शम शनिश्चराय नमः। शनिवार व्रत कथा। बहुत समय पहले की बात है, जब देवी देवता, ऋषि मुनि आदि स्वर्गलोक से लेकर भूलोक तक विचरण कर सकते थे। एक बार स्वर्गलोक में वास कर रहे नौ ग्रहों के बीच में विवाद छिड़ गया कि सबसे बड़ा और शक्तिशाली ग्रह कौन सा है। विवाद जब ज़्यादा बढ़ गया और नवग्रहों के आपस में विवाद होने से जनजीवन प्रभावित होने लगा, तब देवराज इंद्र ने उन्हें दरबार में बुलाया और उनकी समस्या को सुना। परंतु उनके पास भी इस समस्या का समाधान नहीं मिला। उन्होंने नवग्रहों से कहा, आप लोग भूलोक में राजा विक्रमादित्य के पास जाएँ, वही अब इसका जवाब देंगे। नवग्रह राजा के पास पहुँचे और उन्होंने सवाल किया कि कौन सा ग्रह सबसे बड़ा और बलवान है। राजा विक्रमादित्य पहले तो थोड़ा घबराए, फिर उन्होंने सोचा अगर वह कोई भी जवाब देते हैं तो ये आपस में ही बैर कर बैठेंगे। इसीलिए उन्होंने अपनी सूझबूझ से एक उपाय निकाला। उन्होंने प्रत्येक ग्रह के लिए सोने, चांदी, लोहे के सिंहासन बनवाए और कहा कि जिसका जो भी आसन है वह धारण करे। जिसका सिंहासन सबसे पहले होगा वह सबसे बड़ा और जिसका सिंहासन सबसे पीछे होगा वह सबसे छोटा होगा। अब लोहे का सिंहासन सबसे पीछे था, जो कि शनिदेव के लिए था। लोहे के सिंहासन सबसे पीछे देखकर शनिदेव नाराज हो गए। उन्होंने विक्रमादित्य से कहा, अरे मूर्ख, सूर्य, बुध, शुक्र एक राशि में एक महीने, मंगल डेढ़ महीने, चंद्रमा दो महीने और बृहस्पति तेरह महीने रहते हैं, लेकिन मैं एक राशि में ढाई साल से लेकर सात साल तक रहता हूँ। तुमने मेरा अपमान किया जो ठीक नहीं है। यह कहकर शनिदेव वहां से अंतर्ध्यान हो गए। समय बीतते बीतते वह दिन भी आ गया जब राजा विक्रमादित्य पर शनि की साढ़े साती की दशा आ गई। अब शनिदेव घोड़ा व्यापारी के रूप में विक्रमादित्य की नगरी में जा पहुंचे। विक्रमादित्य ने घोड़ा पसंद किया और उस पर सवार हो गए। घोड़े पर सवार होते ही घोड़े के तो जैसे पंख लग गए। वह राजा को सुदूर वन में ले गया और वहां पटक कर अदृश्य हो गया। विक्रमादित्य घने जंगल में रास्ता भटक गए और राज्य लौटने का रास्ता भी भूल गए। तभी उन्हें एक चरवाहा दिखाई दिया। उन्होंने उसे अपनी अंगूठी दी और पानी पिया। पास के नगर में जाने का रास्ता पूछा। चलते चलते राजा थक गया और एक सेठ की दुकान पर जाकर बैठ गया। उनके बैठते ही अचानक दुकान पर आने वालों की संख्या बढ़ने लगी। सेठ ने सोचा, यह व्यक्ति बहुत भाग्यशाली है। इसीलिए सेठ ने राजा को अपने पास ही रोक लिया और उससे भोजन ग्रहण करने का अनुरोध किया। सेठ राजा को भोजन कराता हुआ छोड़कर थोड़ी देर के लिए बाहर चला गया। अब खाते खाते राजा विक्रमादित्य ने देखा कि खूंटी पर टंगे हार को खूंटी खुद ही निगल रही है। सेठ जब वापस आया तो हार गायब देखकर उसे राजा पर शक हुआ। उसने नगर के सैनिक बुलाकर विक्रमादित्य को उनके हवाले कर दिया।
नगर के राजा ने विक्रमादित्य के हाथ पैर कटवाने का आदेश दे दिया। अब राजा की हालत बहुत बुरी हो गई। इतने में ही एक तेली उधर से गुजर रहा था, उसे राजा विक्रमादित्य पर रहम आ गया। उसने उसे अपने कोल्हू पर बिठा लिया और बैलों को हाँकने का काम दे दिया। इसे विक्रमादित्य को दो जून की रोटी मिलने का जुगाड़ हो गया। धीरे धीरे राजा का बुरा वक्त गुजरने लगा और शनि की दशा समाप्त हो गई। वर्षा ऋतु आई, मेघ छाने लगे। एक रात विक्रमादित्य मल्हार गाने लगे कि वहीं पास से ही राजकुमारी मन भावनी की सवारी निकल रही थी। जैसे ही राजकुमारी के कानों में विक्रमादित्य के स्वर पड़े, वह मुग्ध हो गई। उसने दासी को भेजा तो पता चला कि विक्रमादित्य अपंग है, लेकिन राजकुमारी ने विक्रमादित्य से विवाह करने की ठान ली और आखिरकार विक्रमादित्य और मनभावनी का विवाह हो गया। विवाह के बाद विक्रमादित्य और राजकुमारी तेली के घर में रहने लगे। एक रात स्वप्न में शनिदेव राजा को दिखाई दिए और उन्होंने कहा, राजा तुमने मेरा प्रकोप देख लिया, मैंने तुम्हें अपने अपमान का दंड दिया है। विक्रमादित्य को सारी बात याद आ गई और उन्होंने शनिदेव से क्षमा मांगी। हे शनिदेव, मुझे आपकी शक्तियों का अच्छे से ज्ञान हो गया है। मेरी आपसे विनती है, जैसा कि आपने मेरे साथ किया वैसा किसी और के साथ मत कीजिएगा। तब शनिदेव ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारी प्रार्थना को स्वीकार करता हूँ। आज के बाद जो मेरे लिए व्रत रखेगा, मेरी पूजा करेगा अथवा मेरी व्रत कथा को सुनेगा, वह सभी कष्टों से मुक्त हो जाएगा, उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। इतना कहकर शनिदेव वहां से अदृश्य हो गए। जब राजा सुबह उठा तो उसके हाथ पैर ठीक हो गए थे। यह देखकर राजकुमारी की तो खुशी का ठिकाना न रहा। तब विक्रमादित्य ने मन भावनी को अपनी पूरी आपबीती सुनाई। इसके बाद राजा ने अपने राज्य में लौटने की इच्छा जताई। इधर जब सेठ को इस बात का पता चला तो वह दौड़ता चला आया और राजा से माफी मांगने लगा। राजा विक्रमादित्य ने उसे क्षमा कर दिया, क्योंकि वे जानते थे कि यह सब शनिदेव के प्रकोप की वजह से हुआ है। अब सेठ ने राजा को दोबारा भोजन करने का निमंत्रण दिया। यहाँ पर भी जो चमत्कार हुआ वह सबके सामने हुआ। जो हार खूंटी ने पहले निगल लिया था, अब वह उसी हार को वापस उगल रही थी। सबने शनिदेव की इस माया को देखकर नमन किया और नगर सेठ ने भी अपनी कन्या का विवाह राजा के साथ कर दिया। अब राजा विक्रमादित्य अपनी दो पत्नियों के साथ अपने राज्य को लौट आए तो नगरवासियों ने हर्ष के साथ उनका स्वागत किया। अगले दिन राजा विक्रमादित्य ने नगर में घोषणा कराई कि शनिदेव नौ ग्रहों में सबसे शक्तिशाली हैं। प्रत्येक महिला और पुरुष को शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा करनी चाहिए और व्रत कथा का श्रवण करना चाहिए। बोलो शनिदेव महाराज की जय। ओम शम शनिश्चराय नमः।